जिस क्षण की प्रतीक्षा व्रिंदावन की पावन भूमी को वर्षों से थी अंततहे आज वो क्षण आही गया ब्रह्मदेव देवी राधा और श्री कृष्ण अपनी पवित्रता और निश्चल प्रेम से व्रिंदावन की पावन भूमी को सदा सदा के लिए ठग देंगे राधा का एक अनुरोध सबसे पहले वो मुख दिखाएगी उसके पश्चा प्रिष्ण सखी की इच्छा तो मेरे लिए आदेश है आइ दिए अपनी निस्चा प्रिंदावन की बनाम से इच्छा प्रिंदावन की इच्छा आदेश है अब तुम्हारी बारी है क्रिष्ट दिखाओ अपना मुक्त क्या हुआ क्रिष्ट तुम्हें लेत्रे क्यों बन कर ले अपने होने वाली वधू को नहीं देखोगे नहीं बस तुम्हें इस रूप में देखने के लिए स्वयम को सच्च कर रहा हूं क्रिष्ट आज तो तुम्हें संदर्ता को परिभाशत कर दिया रहा थे तुम जानती हो मैंने अपने नेत्रे बंद क्यों किया थे नहीं तो जब पहली बार तुम गोलू को छोड़ कर यहां पधारी थे तब तुमने मुझे एक बचन दिया था अब यह आंखे तभी खुलेंगी जब तुम मेरे सामने आओगे सत्य यह है कि मुझे देखने के लिए तुमने बहुत प्रतिक्षा किया था इन कुछ चणों में उन सब ही अन गिनत चणों की बस अस्त्रिष्णा में भोगना चाहता था खदाचित यहां सभी उसिक्षण की प्रतिक्षा कर रहे हैं कि विवहा में सबसे सुन्दर कौन दिख रहा है मैं या तुम तो मैं सभी की अक्कलों को समाप्त कर उस निर्नय की घोशना करती हूं कि सबसे सुन्दर तुम हो क्रेश क्योंकि संपून भ्रह्मान में मारे हिदे से अधिक और कुछ सुन्दर नहीं है वो है दे जिसमें अधा प्रीम बसा है तुम सुन्दर हो क्योंकि तुम्हारी जैसा प्रीम संसार में कोई नहीं कर सकता तुम्हारी इस निश्चन प्रीम को पाने के लिए इस अंसार में अपना जब को छाड़ने को सज्यों तुम्हारी आप विवा के विधिया आरम कीजिए अनिता वर और वधू अपनी प्रीम पूर्णे बातों से हमें यूहीं रूलाते रहेंगे चलिए विवा आरम करते हैं झाल को प्राइब आरम करते हैं तेरे लेने के लिए बरवधू खड़े हो जाए रादा विष्न, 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 रादा विष्न देवी राधा और श्री कृष्ण का यह पावन और दिव्य विवा संपन हुआ प्रिंदावन्ने सदेव राधा कृष्ण के प्रेम को समझा और सराह और आज व्रिंदावन्न की इसी भूमी पर हमारा विवा संपन हुआ है यह स्थान सदा सदा के लिए हमारे हर्दे में बसा रहेगा और इसलिए यह स्थान आज से राधा कृष्ण के विवा स्थली के नाम से जाना जाएगा महाराज आप ठिक तो है क्या हुआ और यह चीक कैसी थी प्राप्दी, मुझे आवास हो रहा है कि वो खृष्ण ने बहुत बढ़ा करने वला है अकस्मा अत्म मेरे इड़त में एक ज्वाला सी पड़क रही है वो बार बार, बार बार में संदे को मिश्वाश में बरिवर्थित कर रही है मक्रिष्ट कुष्ट तो बढ़ा करने वाला है जिसे मैं मावरी कंस चाह कर भी रोक नहीं सकता